नमस्कार, आप सभी का स्वागत Khet Khalihan में। मैं हूं मुकुल शर्मा। Khet Khalihan में हर रोज़ आपके लिए नई नई जानकारी हम लेकर आते हैं। आज के कार्यक्रम की अगर बात की जाए तो आज खासतौर से हम बात करेंगे जो हमारी खरीफ की दलहनी फसलें हैं उसमें किस तरह की देखभाल की अभी आवश्यकता है, और साथ ही बात करेंगे गाजर मूली की बुआई की भी। तो चलिए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की। खरीफ का भी मौसम चल रहा है और इसमें जो दलहनी फसलें हमारी लगी हुई हैं वहाँ पर किस तरह की देखभाल आपको करनी होगी, क्योंकि ना सिर्फ कुछ फसलें ऐसी हैं जो कि लगभग अब कटाई के लिए तैयार हो जाएंगी। अरहर की बात हम करें या दूसरी फसल मूंग की बात की जाए, उड़द की बात करें या फिर लोबिया, ये तमाम हमारी प्रमुख दलहनी फसलें हैं जिसमें विशेष प्रबंधन आपको अपनाना होगा और अगर आप सही समय पर सही सावधानी अपनाएंगे तो अच्छी उपज ले सकेंगे और इसके ज़रिए अच्छा लाभ भी आपको हो सकेगा। तो आइए इस बारे में और जानकारी के लिए नज़र डाल लेते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
किसान भाइयों नमस्कार। आज हम बात करेंगे खरीफ दलहनी फसलों में की देखभाल। जैसा कि आप जानते हैं खरीफ दलहनी फसलों का हमारे पोषण में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि इनके अंदर प्रोटीन एवं अमीनो एसिड्स का उचित संतुलन पाया जाता है। और हम दलहन उत्पादन में पूरा हमारा जो भारत देश है ये दुनिया में उत्पादन में एवं इसके उपयोग में प्रथम स्थान पर है। फिर भी हमारा जो उत्पादन है जितना हमें आवश्यकता होती है उतना हमारा उत्पादन नहीं हो रहा है और धीरे धीरे इसके उत्पादन में वृद्धि आई है और अब हम इसके उत्पादन में आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहे हैं। आ, तो मुख्य रूप से हम जब खरीफ फसलों की जब बात करते हैं तो खरीफ फसलों में मुख्य रूप से आपका मूंग है, उड़द है, लोबिया है, मोठ है एवं अरहर मुख्य रूप से उगाई जाती है। और इनकी जो उत्पादकता है रबी दाल वाली फसलों की तुलना में बहुत कम है। 600 किलोग्राम प्रति हेक्टर के हिसाब से इसका उत्पादन हमारे किसान भाई कर रहे हैं, जो कि बहुत कम है। अगर हम हमारी जो उत्पादन तकनीक है उसको सही तरीके से अपनाएं तो हम इनका उत्पादन दुगना कर सकते हैं और इससे अधिक लाभ कमा सकते हैं। जैसा कि जो कमी के जो मुख्य कारण हैं खरीफ की दलहनी फसलों में, उसमें सबसे मुख्य कारण है कि इन फसलों को अधिकतर किसान भाई वर्षा आधारित क्षेत्रों के रूप में लगाते हैं, सिंचाई की व्यवस्था कम है। दूसरा, इनके अंदर पोषक तत्व प्रबंधन, कार्बनिक जो खादें हैं उनका प्रयोग बहुत कम करते हैं। दूसरा, अधिकतर किसान भाई ऐसी जगहों में जहाँ कम उपजाऊ ज़मीन है उसमें इनको लगाते हैं, जिससे इनकी उत्पादकता कम हो जाती है। वैसे तो दलहनी फसलों के अंदर एक विशेष प्रकार के जीवाणुओं के पाए जाते हैं इनकी जड़ों के अंदर, जो गांठें बना करके वायुमंडल की जो नाइट्रोजन होती है उसका स्थिरीकरण करके पौधे को उपलब्ध कराते रहते हैं। अगर हम इनका उत्पादन करना है, ज़्यादा लेना है, तो हमें उनका सही सदुपयोग और सही तरीके से सही तरीके से इस फसल को, इन फसलों को लगाना होगा, जिसमें मुख्य रूप से है आपके खेत की तैयारी। आप खेत की अच्छे से तैयारी करके बोएँ और अधिक उत्पादन देने वाली किस्मों का चयन करें, बीज दर की सही मात्रा रखें और समय पे इनकी बुवाई करें। इसके साथ साथ हमें ध्यान देना होगा पोषक तत्व प्रबंधन का। इनके अंदर खरपतवार की बहुत दिक्कत आती है, उस उसको हमें नियंत्रण करना है। साथ ही जल निकास की व्यवस्था खरीफ के सीज़न में बहुत करना ज़रूरी है। और इनके अंदर कीट एवं बीमारियों की समस्या भी देखा गया है काफ़ी ज़्यादा आती है, बजाय जो हमारी जो धान वाली फसलें हैं उनके कम तुलना में, तो उनका भी हमें रोकथाम करने का ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं कि अभी जो किसान भाइयों ने जो खरीफ की फसलें लगा रखी हैं, वो किसान भाइयों के खेतों में वो 45 से 60 दिन की अवस्था में हैं। तो लेकिन इस बार मानसून कहीं देरी से आया है, कहीं थोड़ा जल्दी आ गया है। इस हिसाब से जहां जिन किसान भाइयों के खेतों में अभी मूंग, उड़द, मोठ और लोबिया की फसल अगर 30 दिन के आसपास है तो उनको दूसरी निराई गुड़ाई करनी चाहिए, क्योंकि खरपतवार के कारण इन फसलों में 40 से 50 परसेंट तक नुकसान होने की संभावना रहती है। जबकि अरहर की जो फसल है उसके अंदर भी हमें निराई गुड़ाई की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि उसकी जो खरपतवार के हिसाब से जो क्रांतिक अवस्था है वो 20 दिन से 60 दिन की होती है। तो उस उस ड्यूरेशन में, उस समय में हमें दो से तीन बार निराई गुड़ाई करनी पड़ती है। तो दो से तीन बार निराई गुड़ाई करने के हिसाब से अगर अगर हम अब अभी देखते हैं तो हमारी फसल अगर अभी 50 दिन की है तो हमें जो अंतिम जो निराई गुड़ाई है वो हमें करनी है, क्योंकि अरहर की फसल बहुत कम बढ़वार में बढ़ती है शुरू में, तो इसमें घासों की जो घास वाली या खरपतवार की बहुत समस्या आती है, तो उनसे हमें इनको हटाना है। तो वैसे तो अधिकतर किसान भाई जो निराई गुड़ाई करते हैं वो मुख्य रूप से या तो हाथ से निकालते हैं या खुरपी या कुदाली से उससे निराई गुड़ाई करते हैं। लेकिन आजकल कुछ नींद नाशियों का प्रचलन है, खरपतवार नाशी दवाइयों का प्रचलन है, जिनका किसान भाई उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि जो लेबर की जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा कभी मौसम साथ नहीं देता, बार बार बारिश हो रही है तो समय पे लेबर भी नहीं मिलता है और मौसम भी सही नहीं है। ऐसी स्थिति में रसायन के द्वारा खरपतवारों को नियंत्रण करना आसान रहता है। इसमें किसान भाई ध्यान दें कि जो बुवाई के दो तीन दिन बाद हमें एलाक्लोर नाम की दवा है, उसका एक से डेढ़ किलोग्राम सक्रिय तत्व प्रति हेक्टर के हिसाब से 500 से 600 लीटर पानी में घोल करके हमें स्प्रे कर देना चाहिए। इसी प्रकार जब आपकी फसल पंद्रह बीस दिन की हो जाए, उस समय जो घास की जो घास और खरपतवार है उसकी दो से तीन पत्ती की अवस्था है, उस स्थिति में हमें एक इमीजा थापर नामक दवा है जिसका 75 ग्राम दवा का प्रति हेक्टर के हिसाब से हम 500-600 लीटर पानी में घोल करके उसका स्प्रे करना चाहिए, जिससे खरपतवार नष्ट हो जाते हैं। उसके अलावा हमें इसके बाद में अगर ज़रूरत पड़ती है तो एक दो निराई गुड़ाई करनी चाहिए। अगर किसान भाई इन फसलों को <clears throat> अंतर सस्य के रूप में लगाते हैं, जैसे कि बाजरा है, मक्का है या आपका अरहर के साथ में भी हम इनको अंतर सस्य कर सकते हैं, जिसमें इनकी दो तीन कतार लगा करके उससे भी हमें जो खरपतवार है उनकी संख्या कम होती है। अब बात करते हैं जल प्रबंधन की। वैसे तो हमने शुरू में ही बताया कि अधिकतर खरीफ वाली जो दाल वाली फसलें हैं ये बारानी क्षेत्रों में और वर्षा आधारित लगाई लगाई जाती हैं, लेकिन इनके अधिक उत्पादन लेने के लिए और सूखा स्थिति पड़ने के लिए कभी-कभी सूखा की स्थिति आ जाती है, तो उस स्थिति में अगर आपकी फसल के अंदर फूल एवं दाने बन रहे हैं उस समय अगर आप एक सिंचाई कर देते हैं तो आपका उत्पादन अधिक आप ले सकते हैं। इसी प्रकार जिन किसान भाइयों के पास में सिंचाई की व्यवस्था नहीं है तो वो किसान भाई एक थायो यूरिया आता है उसका 500 ppm के हिसाब से, या आपके यूरिया या पोटास की खाद इसका एक या दो परसेंट का अगर आप स्प्रे करेंगे तो उससे सूखा से भी बचाव मिलेगा और, और फसल को कुछ पोषक तत्व भी मिलेगा और आपकी जो फसल है उसका उत्पादन भी बढ़ेगा सूखा स्थिति में। तो खासकर जो खरीफ की दलहनी फसलों की जहाँ तक बात है, क्योंकि बारिश कभी ज़्यादा हो जाती है कभी कम होती है, तो जब ज़्यादा बारिश हो जाती है तो पानी जमा हो जाता है, तो पानी जमा इन फसलों के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। तो खेतों में पानी जमा ना हो इसके लिए हमें जल निकास की व्यवस्था हमें करनी चाहिए खरीफ की फसलों में। अब बात करते हैं पोषक तत्व प्रबंधन की। वैसे तो जैसा कि हमने बताया कि इनके अंदर जड़ों के अंदर गांठें बनती हैं, वायुमंडल की जो नत्रजन है वो पौधों को मिलती रहती है, लेकिन कभी शुरू में जो इनकी बढ़वार के लिए हमें पोषक तत्वों की देने की ज़रूरत पड़ती है, खासकर उड़द, मूंग, लोबिया और मोठ के अंदर हम पंद्रह से बीस किलोग्राम नत्रजन प्रति हेक्टर के हिसाब से, इसी प्रकार फास्फोरस एवं पोटास की मात्रा 40-40 किलोग्राम के किलोग्राम प्रति हेक्टर के हिसाब से हमें बुवाई के समय देनी चाहिए। इसी तरह अरहर की फसल चूँकि ये थोड़ी लंबे समय की फसल है तो इसमें हमें नत्रजन की 20 से 30 किलोग्राम 30 किलोग्राम मात्रा प्रति हेक्टर, इसी प्रकार पोटास एवं फास्फोरस की मात्रा 60 किलोग्राम प्रति हेक्टर के हिसाब से हमें खेतों में देनी चाहिए। अब हमें देखा गया है कि कभी किसान भाई इनका खादों का प्रयोग नहीं करते हैं, कार्बनिक खाद भी अगर नहीं डालते हैं तो उस स्थिति में क्या है कि फसल के अंदर इसके लक्षण दिखाई देने लगते हैं। तो उस समय हम अधिकतर जो वर्षा आधारित जो फसलें हैं, खासकर दलहनी फसलें, इनके अंदर अगर पर्णीय छिड़काव कर देते हैं, हैं फूल आने और फलियां बनते समय दो परसेंट डी ए पी का या एक percent N P K fertiliser का अगर हम स्प्रे कर देते हैं तो उससे जो दाना है वो काफ़ी मोटा और उत्पादन में वृद्धि होती है। हम जिन किसान भाई जो किसान भाई खरीफ दलहनी फसलों की जो पैदावार सिंचित क्षेत्रों में लेते हैं, वहाँ क्या है, सघन खेत, सघन फसल प्रणाली के चलते कुछ पोषक तत्वों की कमी के लक्षण, सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी के लक्षण पाए गए हैं। उनकी कमी को दूर करने के लिए उनमें सबसे महत्वपूर्ण है जस्ता। अगर जस्ता की हम आ, कमी को लक्षण आते हैं जिसमें पत्तियों की सिराएँ तो हरी रहती हैं लेकिन आ, जो ऊपर की पत्ती होती है वो पीली हो जाती है, तो उस स्थिति में और पौधा छोटा हो जाता है तो जस्ते का हम घोल का स्प्रे कर सकते हैं। तो जस्ते के लिए 200 लीटर पानी में एक किलोग्राम जिंक सल्फेट और आधा किलो भुजा हुआ चूना का घोल बना करके हमें इनका पर्णीय छिड़काव करना चाहिए। इतना हमें अभी अभी पोषक तत्व का प्रबंधन इनके अंदर करना है। अब बात करते हैं इनके अंदर कीट एवं बीमारियों की। कीट एवं बीमारियां इन फसलों के अंदर काफ़ी नुकसान पहुंचाती हैं, तो इनकी रोकथाम करना समय पर बहुत ज़रूरी है। मुख्य रूप से जो इनके अंदर जो कीट पाए जाते हैं उसमें दीमक है, हरा तेला है, कातरा है, चने की इल्ली है, फल मक्खी है, फली छेदक है, प्लूम मोथ और पोटबग नामक जो कीट हैं ये इसमें पाए जाते हैं। तो इनका समय पे हमें इनकी रोकथाम करनी चाहिए। रोकथाम का इनका सीधा है कि इनकी रोकथाम करने के लिए हमें गर्मियों में गहरी जुताई करनी चाहिए। तो जो भी इनके अंडे हैं या प्यूपा है इन कीटों के, वो नष्ट हो जाएं अधिक तापमान के चलते, और उसके बाद जैसे ही बारिश हो और इनकी बुवाई कर देनी चाहिए। दूसरा है कि आप आ, हमने बताया कुछ अंतर सस्य के रूप में अगर आप लगाते हैं मक्का या बाजरा की बीच में आठ दस लाइन के बाद में दो लाइन इनकी लगाते हैं, तो जो परभक्षी कीट परभक्षी जो होते हैं वो उन पर बैठेंगे और इन कीड़ों को खा जाएंगे। इसी प्रकार हमें अपने अगर ये कीड़े आते हैं तो उनकी रोकथाम करने के लिए आपके निमोली सत पाँच परसेंट निमोली सत का स्प्रे हमें करना चाहिए, जिससे चने की इल्ली है वो आ, मर जाएगी। इसी प्रकार आपका प्रकाश प्रपंच है या आपका फेरोमोन प्रपंच, इनको 10-15 मीटर के अंतराल पे हमें अपने खेतों में लगाना चाहिए, तो जिससे जो भी फली छेदक और इनके जो कीट हैं वो उनको नष्ट किया जा सकता है। इसके अलावा कुछ रासायनिक दवाइयाँ हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं, जिसमें एन पी बी नामक दवा दवा है जिसका आप 500 एल ई का प्रति हेक्टर के हिसाब से डाल सकते हैं। इसी प्रकार से आपका स्पाइनोसेड है 45 एस एस सी दो सौ पचास एम एल प्रति हेक्टर के हिसाब से आप इसका स्प्रे कर सकते हैं प्रति हेक्टर में। अब बात करते हैं बीमारियों की, तो बीमारियों में मुख्य रूप से इनके अंदर पीत सिरा रोग है, छछिया रोग है, आपका तनागलन है, झुलसा है, आपका अरहर के अंदर मुख्य रूप से जो बांझपन बीमारी लगती है, ये बीमारी इनके अंदर आती है। तो जितनी भी जो ये बीमारी हैं ये विषाणु और कवक के माध्यम से होती हैं, तो इनकी जो मुख्य रूप से रोकथाम है, इनका बीज उपचार हमें करना चाहिए कवकनाशी से। इसके अलावा हमें रोग रोधी किस्में हैं उनका प्रयोग करना चाहिए और साथ में आ, हमें जल निकास की व्यवस्था करना चाहिए। और इसके अलावा जो ये बीमारी है इनकी रोकथाम करने, जैसे पीतसरा बीमारी है, ये सफ़ेद मक्खी के माध्यम से फैलती है, तो इसकी रोकथाम करने के लिए कीटनाशक दवा इमिडाक्लोप्रिड है, उसका आप स्प्रे कर सकते हैं। इसी प्रकार आपका जो झुलसा है इसके अंदर ये भी फफूंद से फैलती है, अगर ये आपके फसल में इसके लक्षण दिखते हैं तो आप इसकी रोकथाम करने के लिए रीडोमिल नाम की दवा आती है, उसका 0.1% आप स्प्रे कर सकते हैं। बांझपन भी एक आ, बीमारी जो अरहर के अंदर आती है, इसकी रोकथाम ये एक माइट होती है जो इसको फैलाती है, तो उसकी रोकथाम के लिए कैल्थिन नामक दवा का आप स्प्रे कर सकते हैं। और इस प्रकार इन जो कीट एवं बीमारी हैं इनसे हम अपनी फसल को बचा सकते हैं। तो किसान भाइयों, जैसा कि हम बात कर रहे थे कि खरीफ की फसलों में अगर हमें अधिक उत्पादन लेना है तो हमें समय पे खरपतवार नियंत्रण, जल निकास, जल प्रबंधन की व्यवस्था और पोषक तत्व प्रबंधन करके और बीमारियों को रोकथाम करके हम अधिक से अधिक उत्पादन ले सकते हैं।
तो जाना आपने किस तरीके से खरीफ की जो दलहनी फसलें हैं उनमें आप उचित प्रबंधन अपनाकर अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। फिलहाल Khet Khalihan में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक से लौटेंगे तो बात करेंगे गाजर और मूली की बुआई की भी। आप देखते रहिए दूरदर्शन किसान। सहेजें कण कण को, सुंदर दें रूप रंग आकार, स्वस्थ जीवन रहे जमी पर, इंद्रधनुष हो साकार। देखिए प्रकृति की ओर, गुरुवार सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर।
क्या आप किसी बीमारी से परेशान हैं? चाहते हैं डॉक्टर की सलाह? तो हम हैं आपके साथ। बताएंगे आपको जीने की राह। समस्याएं आपकी, समाधान देश के मशहूर विशेषज्ञों के। घर बैठे बात करें देश के जाने माने डॉक्टरों से। हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्थ किसान में हर शनिवार शाम छह बजे से सात बजे तक।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत Khet Khalihan में। अब चलिए आपको बताते हैं जो किसान खासतौर से सब्जी फसलों की खेती करते हैं उनके पास विकल्प है गाजर और मूली की बुआई करने का भी, लेकिन इसमें कौन-कौन सी उन्नत किस्में हैं और इसके लिए सही समय क्या है, किस तरह की मृदा की आवश्यकता होती है और कौन सी ऐसी सावधानी है जिनको अपनाकर आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं, ये जानने के लिए आइए नज़र डाल लेते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
सर्दियों की बुआई के लिए ज़्यादातर जो फसलें आती हैं उनकी बुआई की जाती है। इसमें सबसे प्रमुख रूप से गाजर और मूली है, जो कि अधिक से अधिक लाभ देने वाली फसलें हैं किसान भाइयों को। उसकी खेती के बारे में आज विस्तार से थोड़ा सा चर्चा करूंगा। और जहां तक बात है कि गाजर की पहले हम बात करें, गाजर ऐसी फसल है जो कि दो तरह की होती है, हमारे जानते हैं आप। एक होती है जो कि उपोष्ण कटिबंधीय इलाकों में ग्रो की जाती है और दूसरा ये है कि जो शीतोष्ण जलवायु में उगाई जाती है। तो ये दोनों तरह की गाजर होती हैं और इनकी खेती अधिकांश रूप से हमारे देश में की जाती है। तो जहाँ तक हम मैदानी क्षेत्रों की बात करते हैं तो इन्हें हम उपोष्ण जलवायु में लेते हैं या उष्ण जलवायु की बात करते हैं। तो इसमें जो दो तीन प्रमुख रूप से किस्में हैं जिनकी खेती की जाती है उसके बारे में बात करता हूँ। तो पहली जो सबसे बहुतायत और प्रचलित किस्म है जिसे हम पूसा रुधिरा कहते हैं, ये मध्य सितंबर से अक्टूबर नवंबर तक बोई जा सकती है आपके खेतों में, तो इसका समय है। और दूसरी एक किस्म जिसकी जड़ें बिल्कुल लाल होती हैं और इनका जो आप काटेंगे अगर गाजर को बीच से तो बीच में पहले पीले रंग की आ जाती थी जो नस होती है इसकी, और उसकी वजह से बहुत सारे जो हैं दाम कम मिलते हैं। लेकिन ये जो रुधिरा है इसके अंदर बाहर भी लाल दिखाई देता है और अंदर भी लाल दिखाई देता है, तो पूरा का पूरा लाल होता है, काटेंगे तो आपको दिखाई देगा। तो इसकी वजह से इसकी बाज़ार भाव अधिक होती है और इसकी बहुतायत में मांग रहती है। और ये एक बिल्कुल कैरोटीन रिच वैरायटी है और बहुत अच्छी है, किसानों के बीच में काफ़ी लोकप्रिय है। दूसरी जो किस्म है एक काले रंग की है जिसकी भी बहुत मांग औषधीय गुणों के कारण बढ़ती जा रही है, जिसे हम पूसा आसिता कहते हैं। और इसकी भी बुआई जो है आप मध्य सितंबर से लेकर के कर सकते हैं। और तीसरी एक जो किस्म है पूसा वृष्टि, ये जो हमारे इसी संस्थान से निकाली गई है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली से, पूसा वृष्टि है, जो कि अभी तक आप गाजर की बुआई मध्य सितंबर से पहले मैदानी क्षेत्रों में नहीं कर पाते थे। तो ये पूसा वृष्टि एक ऐसी किस्म निकाली गई है जो कि अधिक आर्द्रता और अधिक गर्मी को भी ये सह लेती है, इसे नाम दिया गया है पूसा वृष्टि।
इसकी बुआई आप जुलाई से लेकर के सितंबर तक कर लेते हैं आप, तो आप इस समय इस किस्म की बुआई कर सकते हैं। और इसके बाद जो ये मैं आपको बात करूं कि जो शीतोष्ण जलवायु वाली होती हैं गाजर, जो जनरली आप देखते हैं कि केसरिया रंग की होती है, उसकी मांग लगभग साल भर होती है और बाज़ार में आपको दिखाई भी देती है कि ये बिकती रहती है। तो उसकी किस्में अलग हैं। उसकी जो किस्म है मैदानी क्षेत्रों में आप उगा सकते हैं, और लेकिन इन किस्म का बीज जो है वो पर्वतीय क्षेत्रों में ही बनता है। इसकी वजह से इसको उस शीतोष्ण जलवायु में गिना जाता है। तो अगर आप केसरिया रंग गाजर उगाना चाहते हैं तो इसमें भी कुछ दो तीन अच्छी किस्में हैं जिनके बारे में आपको मैं बात करूं। पहली जो किस्म है ये भी हमारे इसी संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा, जो हमारा क्षेत्रीय केंद्र है कुल्लू में, वहाँ से निकाली गई है। उस ये किस्म है पूसा यम दागनी। ये केसरिया रंग की होती है और जिसको आप अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक बिजाई कर सकते हैं। दूसरी किस्म है नाइन्टीस, जो कि सबसे पहली प्रमुख रूप से केसरिया वाली किस्म है और ये अभी भी हमारे किसानों के बीच में प्रचलित है और ये इसकी खेती की जाती है। तो इसको भी आप उसी समय बुआई कर सकते हैं। दूसरी बात ये है, जो अभी एक सबसे अगेती अभी निकाली गई है नई किस्म है, पूसा नयन ज्योति उसका नाम रखा गया है। इसकी भी जड़ें केसरिया रंग की होती हैं, कुछ लोग संतरी भी बोल देते हैं। केसरिया संतरी रंग की ये होती है जिसकी मांग बाजार में बहुत है। इसकी आप बुआई कर सकते हैं अक्टूबर के अक्टूबर से लेकर के, लेकिन पर्वतीय क्षेत्रों में मध्य सितंबर से भी इसकी बुआई की जाती है। तो ये जो कुछ प्रमुख किस्में हैं, ये मैंने जो आपको जानकारी दी है गाजर के बारे में, इसकी आप उपलब्धता अपने पास सुनिश्चित करें, क्योंकि इसके बुआई का समय हो गया है। कुछ किस्में अभी बोई जा सकती हैं और कुछ अगले महीने में बोई जा सकती हैं। तो इसके लिए आप जो मैं बताऊं कि इसके बीज की जो मात्रा होती है, पाँच किलो प्रति हेक्टेयर की दर से इसके बीज की मात्रा है। तो आप अपने लिए निर्धारित किस्म जो आपको अच्छी लगे, जो आपको बीज उपलब्ध हो सके जहाँ से भी, आप इसको प्राप्त कर लें और इसकी खेती के लिए आप बुआई की तैयारी करेंगे। तो जो बुआई की बात है, अब जैसा कि समय चल रहा है, तो इसमें आप जो है खेत की अच्छी भली प्रकार से जुताई कर लें। जुताई करने के बाद उसमें कम से कम 40 किलोग्राम नत्रजन और 40 किलोग्राम फास्फोरस और 40 ग्राम पोटाश, 40 किलोग्राम पोटाश, ये तीनों जो है बुआई से ठीक पहले खेतों में अच्छी भली प्रकार मिला दें। मिलाने के बाद आप खेतों में ये ध्यान रखें कि वैसे तो मेड़ों पे बुआई अच्छी होती है, तो आप 45 सेंटीमीटर की दूरी पे इसकी मेड़ निकाल लें और मेड़ों पे जब बुआई करेंगे तो गाजर की जड़ें अच्छी बनती हैं, जड़ें मिट्टी में नीचे जाती हैं और अच्छी बनती हैं। अगर आप फ्लैट में बुआई करेंगे, चिकने बिना मेड़ वाले ज़मीन पे, तो अगर आपकी ज़मीन आपकी बलुई दोमट टाइप की नहीं है, बलुई नहीं है, और अगर क्ले टाइप की है तो उसमें जड़ें अच्छी नहीं बनती हैं, क्योंकि नीचे हार्ड होता है, ज़मीन की उसकी जड़ें नीचे नहीं जा पाती हैं। इसीलिए अगर आप मेड़ों पे बुआई करते हैं तो अच्छी प्रकार की जड़ें बनती हैं। और बुआई करने के लिए क्या है कि अगर संभव हो सके तो जो सड़ी अच्छी गोबर की खाद है, सूखी है बिल्कुल, या थोड़े बालू, कोई भी दोनों में से आप चीज़ें ले लें और बीज में मिला लेंगे, तो इससे जब बुआई करेंगे तो एक ही जगह बीज नहीं ज़्यादा गिरेगा, क्योंकि कतारों में जब बोएँगे तो घना नहीं हो पाएगा। और जब बीज का अंकुरण हो जाए, अंकुरण हो जाने के 10-15 दिन बाद तब आप देखेंगे इसकी फिर आपको बिरलीकरण करनी पड़ती है, यानी कि जो बीच बीच के कुछ जो पौधे हैं उनको निकालने पड़ते हैं, जिससे कि एक पौधे से आपस के पौधे की दूरी जो हो जाती है 10 सेंटीमीटर या 15 सेंटीमीटर तक आप रख सकते हैं, जिससे कि जड़ों का बढ़वार अच्छा होगा, पौधों की बढ़वार भी अच्छी होगी। तो इस तरीके से आप करेंगे, लेकिन पहले आप कतारों में बुआई कर देंगे और जमने के बाद ये बिरलीकरण का क्रिया किया जाता है। जो खरपतवार नियंत्रण की बात आती है, खरपतवार नियंत्रण के लिए यही है कि जब आप मेड़ बना लेते हैं कतारों में, खेत की जुताई तैयारी सब करने के बाद, तो अगर आपके खेत में नमी है तो ठीक है, उसमें आप 3 लीटर स्टाम्प या फिर आप पेंडीमेथिलिन ये ले करके 1000 लीटर पानी में घोल बना करके इसका पूरे खेतों में छिड़काव कर दें बोने से पहले, तो बहुत अच्छा होगा, जिससे कि आपका कम से कम 25 से 30 दिन तक कोई घास खेत में नहीं निकलेगी। और जब बीज का अंकुरण होगा तो जमाव अच्छा होगा, तो उससे पौधों की बहुत ही बढ़वार अच्छी निकलेगी। तो इसको कर सकते हैं। और यदि आप सूखे ज़मीन में बुआई करके स्प्रे मार देते हैं, छिड़काव कर देते हैं, तो उसके बाद आप इसमें पानी तुरंत हल्की लगानी पड़ेगी आपको खेत में। और ध्यान इस बात का रखना पड़ेगा कि पूरा खेत में पानी डबडबा के ना भर दें आप, आधा मेड़ तक ही पानी लगे, पूरा तर करने की आवश्यकता नहीं, जिससे वो पानी धीरे-धीरे ऊपर मेड़ तक सिप करके चला जाएगा, तो अंकुरण अच्छा होगा। इस तरीके से अगर आप बिजाई करेंगे तो गाजर की फसल आप अच्छी ले पाएंगे। इसी तरह से जहां आज बात आप मूली की भी हम करते हैं, तो मूली भी दो तरह की होती हैं। एक तो ये होती है कि जिनकी जड़ें छोटी होती हैं और दूसरे होते हैं कि लंबी और मध्यम होती हैं। तो जो छोटी जड़ वाली होती हैं, आमतौर पे आप देखेंगे जैसे कि उसको बिल्कुल सलाद के रूप में खाते हैं ज़्यादातर लोग, और उसमें दो तीन किस्में प्रचलित हैं। जैसे कि एक पहली किस्म है वाइट आइसिकल, ये, ये भी छोटी होती है और जो कि 25 से 30 दिन में ये सब तैयार हो जाती हैं, सफ़ेद रंग की छोटी गांठें बनती हैं। और दूसरी है पूसा मृदुला, जो ये लाल रंग की गांठें बनती हैं, छोटी होती हैं और ये भी 25 से 30 दिन में तैयार हो जाती है और जिसको आप मध्य सितंबर से बुआई कर सकते हैं। तो इससे आपको अधिक से अधिक लाभ एक महीने के अंदर में ही आप खेत से बाहर निकाल सकते हैं, तो तुरंत आपको नकद के रूप में मुद्रा मिल सकती है। तो जो अगर आप लंबी या मध्यम जड़ वाली किस्में उगाना चाहते हैं तो आप देखें इसमें इस समय जो बुआई का समय है पूसा देसी, जो आप इसे 15 अगस्त से लेकर के आप सितंबर तक बो सकते हैं, इसकी बुआई करें आप। और इसके बाद दूसरी किस्म है जापानी सफ़ेद, जो कि अक्टूबर से लेके आप दिसंबर तक बो सकते हैं, इसकी बुआई करें। और दूसरा हिमानी है, जो पूसा हिमानी है, ये आप दिसंबर से लेके फरवरी तक इसकी बुआई की जाती है। तो आप ये देखें कि जैसे मैंने किस्मों का आप बात कर रहे हैं कि सबका अपना अपना अलग अलग बोने का समय है। उसके बाद जब फरवरी का मौसम ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद पूसा चेतकी की बुआई की जाती है, जो कि अप्रैल से लेके अगस्त तक बुआई की जाती है। तो इस तरह से आपके पास साल भर बोने के लिए सारी ये तीन चार किस्में हैं जिनके आप समय समय पर बुआई करके अपने खेतों से अधिक आमदनी ले सकते हैं। जहां मूली की बात करते हैं तो इसमें 8 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर मूली की बीज की आवश्यकता आपको होती है। और जो रासायनिक खादों की हम बात करें तो इसके लिए भी 70 से 80 किलो नत्रजन, 40 किलोग्राम पोटास और 40 किलोग्राम फास्फोरस, ये तीनों खाद की मात्रा की आवश्यकता पड़ती है। और अगर आपके खेत में संभव हो सके तो 10 से 15 टन सड़ी हुई गोबर की अच्छी खाद मिलाएं। ये दो चीज़ें हैं, यही संस्तुति गाजर के लिए भी है, यही मूली के लिए भी है। तो आप इन दोनों को मिला करके बुआई कर सकते हैं। उसके बाद आप 45 सेंटीमीटर की दूरी पे कतार निकाल लें, मेड़ बना, मेड़ निकाल लें और फिर उसमें ये जो रासायनिक वीड नियंत्रण है, ये जो हमारी घास का खरपतवार नियंत्रण है, उसके लिए आप स्टाम्प या पेंडामेथिलिन का प्रयोग करें तो तीन एम एल प्रति लीटर पानी में घोल मिला करके छिड़काव कर देंगे तो कम से कम आपका 25 से 30 दिन तक घास नहीं आने देगा और बीज ऊपर अंकुरित होके आएंगे तो बहुत अच्छा होगा। बस सावधानियां आपको यही बरतनी है कि बहुत घना ना हो, आपका बीज बेकार ना जाए, तो उसमें थोड़ा सा बालू जैसा मैंने बताया है या सड़ी सूखी गोबर की खाद जो होती है पाउडर फार्म में, उसको मिला करके बुआई करेंगे तो बहुत अधिक घना भी नहीं होगा और बीज भी आपका बेकार नहीं जाएगा और जमा होगा अच्छे से। और जब जमा हो जाए तो उसके 10-15 दिन के बाद उसमें थिनिंग, बिरलीकरण की क्रिया जरूर करेंगे, जिससे कि पौधों से पौधों की दूरी 10 से 15 सेंटीमीटर की रहे तो फिर पौधों का विकास अच्छा होता है और मूली अच्छी बनती है। और पानी जब दें तो हमेशा इस बात का ध्यान रखेंगे, कभी भी पूरी क्यारी तर न हो, आधे मेड़ तक पानी दें, जिससे कि पौधों का विकास और जड़ सड़ न पाएँ, अच्छा हो सके। अगर आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप निश्चित रूप से अपने खेत से अधिक से अधिक मूली और गाजर का उत्पादन ले सकेंगे और साल भर भी आप खेती कर सकते हैं और अधिक उत्पादन और लाभ कमा सकते हैं।
तो जाना आपने बेहतर ढंग से गाजर और मूली की अगर आप खेती करना चाहते हैं तो किन बातों का ख्याल रखना होगा, साथ ही खरीफ की दलहनी फसलें जो हैं वहाँ पर किस तरह के प्रबंधन की अभी आवश्यकता है। फिलहाल के लिए आज Khet Khalihan में बस इतना ही। नई जानकारी के साथ फिर होंगे हाजिर, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।